हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे G20 summit के बारे में। G20 summit जो कि चौदहवीं समिट है और जापान के ओसाका शहर में हो रही है। यहाँ पर दुनिया भर से शीर्ष नेता यहाँ पे पहुँच रहे हैं, जो कि राष्ट्राध्यक्ष हैं या फिर वहाँ के प्रधानमंत्री हैं। तो आइए इस समिट के बारे में कुछ खास बातें हम जानते हैं। ये जो है चौदहवीं समिट है और इस समिट में 19 सदस्य देश और बीसवां सदस्य देश जो है वो UROPIYAN UNIYAN है। इसमें भारत की ओर से प्रधानमंत्री NARENDER MODI शिरकत कर रहे हैं। और G20 summit के बारे में हम बताते हैं आपको कि फर्स्ट जो G20 summit हुई थी वो बर्लिन में आयोजित हुई थी। जर्मनी का एक शहर है बर्लिन, वहाँ 1999 के अंदर इसका सम्मेलन हुआ था। दोस्तों, ये जो G20 है इसका गठन जो है एशियाई आर्थिक संकट के बाद किया गया था। पूरे एशिया के अंदर जो है आर्थिक संकट आ गया था, तो तब इसका गठन जी सेवन देशों के द्वारा किया गया था। इसकी स्थापना के पीछे जो मुख्य कारण था वो आर्थिक और वित्तीय मुद्दे ही था, उन्हीं के ऊपर चर्चा इसके अंदर की जानी थी, तो ये इसका मेन लक्ष्य था। तो दोस्तों, ये जो G20 summit है इसमें दुनिया के ताकतवर और विकासशील अर्थव्यवस्था वाले 19 देशों के साथ UROPIYAN UNIYAN भाग लेते हैं। दोस्तों, जो दूसरे कंट्री है उनको एज ए गेस्ट बुलाया जाता है, बट जो डिसीजन प्रोसेस होती है उनमें उन देशों के जो प्रतिनिधि होते हैं उनको शामिल नहीं किया जाता। तो दोस्तों, इस समूह के अंदर G20 यानी कि ग्रुप 20 में कौन-कौन से देश हैं वो हम आपको बताते हैं। इसमें Argentina, Australia, Brazil, Canada, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण Korea, Turkey, United Kingdom, America, चीन और दक्षिण अफ्रीका से देश शामिल हैं। उसके साथ इसमें क्या है दोस्तों, ये 20 जो देश हैं जो कि शक्तिशाली देश हैं, विकासशील देश हैं, उसका ये समूह है। दोस्तों, जो G20 है उसमें पहले जो देश थे जी सेवन कंट्री थे, वो जिन्होंने इसका गठन किया था वो कौन से देश थे? वो हैं Canada, France, Germany, Italy, Japan, Britain और संयुक्त राज्य अमेरिका। यही ऐसे भी कहा जाता है इसको कि इसमें पहले इन्हीं सेवन देशों ने पार्टिसिपेट किया था, यही सेवन देश पहले इसके अंदर शामिल हुए थे G20 समूह के अंदर। तो दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि G20 की खास बातें क्या है। G20 से जुड़ी हुई रोचक बातें ये है कि G20 में शामिल जो देश हैं उनके पास दुनिया के सभी देशों की जीडीपी का 85% है, यानी कि उनकी जो जीडीपी है वो 85% है पूरे विश्व की जीडीपी का। दोस्तों, दूसरी जो रोचक बात है इसके बारे में कि जो ग्लोबल TRADE है उसके ऊपर इन देशों का 75% के ऊपर कब्जा इन्हीं देशों का है और 85 ग्लोबल इन्वेस्टमेंट पर भी इन्हीं का कब्जा है। दोस्तों, इस समिट में 2008 से पहले वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंकों के गवर्नर पार्टिसिपेट करते थे। वो क्यों करते थे? क्योंकि इस समिट का गठन ही एशियाई आर्थिक संकट के लिए किया गया था कि तब उस समय पे आर्थिक संकट आ गया था। तो आर्थिक संकट का रिलेशन किससे होता है? कि जो धन संबंधी जो कार्य करते हैं वो बैंकों के गवर्नर और वित्त मंत्री ही करते हैं। तो इसीलिए उस टाइम पे इसके अंदर बैंकों के गवर्नर और वित्त मंत्री ही पार्टिसिपेट करते थे। लेकिन आजकल इस समिट के अंदर हर देश के काफ़ी अलग अलग मुद्दे उठने लगे हैं, काफ़ी सारी प्रॉब्लम हर देश के सामने आ रही हैं। तो इसीलिए अब वो जो प्रोसेस है, वो जो परंपरा है, वो ख़त्म हो गई है। उस परंपरा से आगे इसके अंदर क्या है कि अब देशों के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति इसमें पार्टिसिपेट करने लगे हैं 2008 के बाद। तो दोस्तों, इससे पहले 2018 के अंदर जो सम्मेलन हुआ था G20 का, वो अर्जेंटीना के ब्यूनस आयरस सिटी में आयोजित किया गया था। और हम आपको बता रहे हैं कि जो जी 2020 होगा, यानी कि नेक्स्ट जो समिट होगी, वो समिट उसकी मेज़बानी कौन करेगा? उसकी मेज़बानी सऊदी अरब करेगा। और दोस्तों, जब जिस देश में ये समिट आयोजित की जाती है, दो दिवसीय समिट होती है, इस दो दिवसीय समिट की जो तैयारी करता है, तैयारी करने वाले जो वरिष्ठ या उच्च अधिकारी होते हैं उनको शेरपा कहा जाता है। ये बात बहुत ही ध्यान देने योग्य है। G20 का कोई भी न तो मुख्यालय है, ना ही इसके लिए कोई बजट बनता है। इसके जो है 20 देश इसमें हिस्सा लेते हैं, लेकिन इसका कहीं भी कोई मुख्यालय नहीं है। ये बात किसी भी एग्जाम में पूछी जा सकती है और इसको नोट करना बहुत ज़रूरी है। Thanks for watching friends.